Hello everyone, welcome to my channel chalo learn karte hai। और फ्रेंड्स, आज मैं शेयर कर रही हूँ डिस्क्राइबिंग वर्ड्स या फिर adjective, जो कि क्लास टू, थ्री, फोर सबके लिए है। video pasand aaye तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें।
तो आज मैं शेयर कर रही हूँ कि डिस्क्राइबिंग वर्ड्स किसे कहते हैं, ठीक है। डिस्क्राइबिंग वर्ड्स को ही adjective भी कहते हैं, ओके जी हाँ बिल्कुल ठीक है, adjective. तो all the words which describe the naming words are called describing words. वैसे वर्ड्स, वैसे सारे वर्ड्स जो कि naming words को डिस्क्राइब करते हैं कि कैसा है, क्या है, तो वो naming words यानी कि noun, ठीक है, जो noun को डिस्क्राइब करते हैं, कैसा है वो देखने में क्या है, तो ये, ये क्या कहलाता है, naming words are called, sorry describing words are called describing words, या फिर इसे adjective भी कहते हैं। ओके, अब जैसे एग्जाम्पल देखकर हम लोग समझ जाएंगे कि क्या होते हैं डिस्क्राइबिंग वर्ड्स। अब जैसे इसमें दिया हुआ है द क्रोज नेस्ट चैप्टर का नाम है। All the animals come to see the fight, सारे जो एनिमल्स है वो फाइट देखने के लिए आए। Choose the correct word from the help box which describe each animal and write it under each picture. तो ऐसे वर्ड को चूज करना है जो कि उसको डिस्क्राइब कर रहे हैं, ठीक है। Okay, each animal and write it under the each picture, ये हमें पता चल जाएगा यहाँ से। ओके, जैसे अ बिग एलिफेंट, ये पिक्चर को देखने से हमें क्या पता चल रहा है, एलिफेंट क्या है, बिग है। ओके, तो ये बिग क्या हो गया, ये हो गया डिस्क्राइबिंग वर्ड्स हो गया, यानी कि adjective हो गया। ओके, तो मैंने पूछा था ना, जब क्वेश्चन पूछा जाए क्या है, कैसा है, तो जो हमें आंसर मिलेगा ना वही डिस्क्राइबिंग वर्ड कहलाता है। सिंपल वे में आप बच्चों को इस तरह से समझा सकते हैं, या बच्चे वीडियो देख रहे हैं तो वो समझ सकते हैं, क्योंकि describing words adjective as grammar का वो पोर्शन है ना जो कि बड़े क्लास तक पढ़ना है। ओके, ये हमेशा हर बच्चों को, जवानों को, सबको पढ़ना है ये। तो अगर जब हमें आंसर मिलता है पूछने पर कैसा है क्या है, तो जो आंसर मिलता है वही डिस्क्राइबिंग वर्ड होता है। ओके, तो एलिफेंट कैसा है, तो बिग है, तो बिग क्या हो गया, डिस्क्राइबिंग वर्ड हो गया। ओके, अब ये फॉक्स है, तो फॉक्स क्या होता है, अब इसमें से हमें चूज करना है कौन सा डिस्क्राइबिंग वर्ड जो है वो इसके लिए सुटेबल बैठेगा। तो क्लेवर होता है, ठीक है, तो अ क्लेवर फॉक्स क्या हो जाएगा, अ क्लेवर फॉक्स। अब ये रेबिट है, तो रेबिट के लिए क्या हो जाएगा, रेबिट के लिए हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा और सॉफ्ट, यहाँ स्मॉल भी लिख सकते हैं पर यहाँ से चूज करना है हमें, तो सॉफ्ट हो जाएगा। रेबिट क्या तो सॉफ्ट होता है, तो अ सॉफ्ट रैबिट। ओके, और ये मंकी है तो मंकी के लिए हो जाएगा नॉटी, और नॉटी मंकी।
ओके, अब बेयर जो है यहाँ पर ब्लैक है तो अब ब्लैक बेयर हो जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ से चूज़ करना है, ऐसे तो डिस्क्राइबिंग वर्ड्स कुछ भी हम लिख सकते हैं, पर यहाँ से चूज़ करना है तो ये इसके लिए ये सुटेबल रहेगा। ओके, तो ये हो गया आपको, तो इसे हम डिस्क्राइबिंग वर्ड्स या फिर Adjective कहेंगे। अब वर्क विथ योर पार्टनर, ठीक है, अपने पार्टनर के साथ वर्क काम करना है, मतलब इसे फील करना है। Look at the picture and fill in the blanks using words from the help box. Picture को देखो and fill in the blanks, blanks को फिल कर, करना है using words from the help box, help box से वर्ड चूज करके, ठीक है, वर्ड्स को यूज करके। अब जैसे है Shweta picked up a dash bag, तो बैग क्या है इसमें हैवी है, तो Shweta picked up a heavy bag. Okay, Mrs Sharma is an, क्या ये ओल्ड है ना, बूढ़ी है, तो ओल्ड लेडी हो जाएगा। Mrs Sharma is an old lady. अब यहाँ पर आर्टिकल देख लीजिए, यहाँ पर ये भी मैं बता देती हूँ, यहाँ पर एन क्यों लगा, क्योंकि यहाँ पर जो ओ है ना वो वोवेल है। ओके, वोवेल पांच होते हैं, ए ई आई ओ यू, तो यहाँ पर ओ जो है वो वोवेल है, इसलिए यहाँ पर एन का यूज़ हुआ। अगर यहाँ वोवेल नहीं होता, कुछ और होता, ठीक है, मान लो यंग होता, तो Y O U N G, तो वाई जो है वो वोवेल में नहीं आता है, कि वोवेल में पांच आता है, क्योंकि ए ई आई ओ यू जिसमें कि वाई नहीं है वोवेल में, तो यहाँ पर अ होता। Mrs Sharma is a young lady, ठीक है। तो ये आर्टिकल है, आर्टिकल पे भी मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे, सारे वीडियोस playlist में मिल जाएंगे Kids english grammar में। अब थर्ड है Rahul is a fat boy, ठीक है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर फैट यूज हो जाएगा क्योंकि देखने से भी लग रहा है फैट बॉय है। अब यहाँ पर देखिए एफ क्या है, वोवेल नहीं है, कॉन्सोनेंट है ना, तो इसलिए यहाँ पर ए का यूज हुआ है। Okay, Ayush likes to drink dash milk, तो हॉट मिल्क। यहाँ पर क्या है नेक्स्ट, हॉट है इसमें तो हॉट मिल्क। आयुष क्या पस-, कैसा दूध पसंद करता है पीना, तो गरम। फिर है my uncle brought a dash dress, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ब्यूटीफुल। तो मेरे अंकल मेरे लिए क्या लाए, मेरे अंकल लाए हैं ब्यूटीफुल ड्रेस, ठीक है, मेरे अंकल ब्यूटीफुल ड्रेस लाए, तो ये हो जाएगा आपको ब्यूटीफुल, जो कि डिस्क्राइब कर रहा है ड्रेस को। ओके, naming words को डिस्क्राइब कर रहा है ये। और मिल्क कैसा है, क्या है, आंसर क्या मिला, हॉट है, तो इसलिए यहाँ पर हॉट जो है हो जाएगा वो डिस्क्राइबिंग वर्ड। ड्रेस कैसा है तो ब्यूटीफुल है, तो जो आंसर मिलेगा वो क्या हो जाएगा, डिस्क्राइबिंग वर्ड्स या फिर Adjective हो जाएगा। इस तरह से हम बच्चों को आसानी से समझा सकते हैं। ओके, अब नेक्स्ट देख लेते हैं। I gave dash flowers to my mother. मैंने दिया, कौन सा फ्लावर दिया? रेड दिया। कैसा दिया? तो रेड दिया। मैंने दी, मैंने रेड कलर का फ्लावर दिया मेरी मदर को। ओके, ये हो गया। अब है read about Geetu and underline the words which describe her. ठीक है, अब इसमें अंडरलाइन करना है जो कि उसे डिस्क्राइब कर रहा है। This is Geetu, she is tall and thin. तो यहाँ पर टॉल भी हो जाएगा, थिन भी हो जाएगा। ठीक है, कैसी है? तो लंबी है और पतली है। She has long black hair, तो यहाँ पर भी देखिए लॉन्ग हो जाएगा और ब्लैक हो जाएगा। ओके, लंबा है, कैसा है, हेयर कैसा है? तो लंबा है और काला है, तो लॉन्ग ब्लैक हो जाएगा underline. She is eight years old, तो कितनी एज की है? तो एट, तो एट ईयर्स हो जाएगा। शी हैज चब्बी चिक्स, तो कैसा गाल उसका? चब्बी, तो चब्बी हो जाएगा। She likes to sing and play, तो उसे खेलना और गाना पसंद है। ओके, तो यहाँ पर तो डिस्क्राइब तो नहीं कर रहा है। शी लाइक्स टू सिंग, या सिंग और प्ले जो है वो वर्ब हो गया है। Okay, she is a sweet girl, वो कैसी गर्ल है? तो स्वीट है, तो यहाँ पर स्वीट अंडरलाइन हो जाएगा। ठीक है, तो ये अंडरलाइन करना है उस डिस्क्राइबिंग वर्ड्स को जो कि उसको डिस्क्राइब कर रहे हैं, कैसी है, क्या है। ठीक है, तो उस तो मैंने जनरली ये बताया था Adjective के लिए, डिस्क्राइबिंग वर्ड्स के लिए। तो इस तरह से आप बच्चों को समझा सकते हैं डिस्क्राइबिंग वर्ड्स। ओके, जो कि naming words या noun को डिस्क्राइब करते हैं, जो वर्ड वो डिस्क्राइबिंग वर्ड्स या फिर Adjective कहलाते हैं। तो all the words which describe the naming words are called describing words. Okay, इस तरह से बच्चों को डिस्क्राइबिंग वर्ड्स समझाना है। आई होप उन्हें अच्छे से समझ में आएगा और आई होप आपको वीडियो भी पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल बटन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। ओके, फिर thank you, thanks for watching.